गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। आ, माफ़ कीजिएगा, कल किसी कारणवश मैं अब जो कल की the Hindu editorial vocabulary थी वो आपके लिए नहीं ले पाया। खबरी पे तो मैंने डिस्कस कर दिया था, ऑडियो मैंने डाल दिया था खबरी पर, पर यूट्यूब पे मैं डालना थोड़ा सा प्रॉब्लम थी तो इस वजह से नहीं डाल पाया। आ, तो कल की vocabulary पहले देख लेते हैं, उसके बाद मैं आज की vocabulary डिस्कस करूंगा। तो कल की vocabulary का जो पहला वर्ड था वो था ओवरजेलस। ओवरजेलस का मतलब ओवरजेलस यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। ओवरजेलस का मतलब होता है किसी भी चीज़ के प्रति बहुत कट्टरपंथी विचार होना, हठी होना, किसी की भी ना सुनना, कट्टर होना एकदम, उसको बोला जाता है overzealous. Marked by excessive enthusiasm for and intense devotion to a cause और idea, that is called overzealous. इस डॉक्यूमेंट की पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur. तो इस डॉक्यूमेंट की जो पीडीएफ है आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पिन कर दूंगा, तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर पाएंगे। तो दूसरा वर्ड लेते हैं कल की vocabulary का। दूसरा वर्ड था ऑब्सीन। ऑब्सीन यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ था। ऑब्सीन का मतलब होता है अश्लील होना, बेहद बहुत ज्यादा भद्दा होना, गंदा होना, जिसमें अश्लीलता हो, उसे बोला जाता है obscene. Connected with sex in a way that most people find disgusting and which causes offense, that is called obscene. Next word है prurient. Prurient यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। Prurient का मतलब होता है सेक्स के संबंधी, यौन संबंधी विषय में ऐसा कोई व्यक्ति जो बहुत ज्यादा अत्यधिक रुचि ले, बहुत ज्यादा रुचि लेने वाला, उसको हम कामुक भी बोल सकते हैं और उसको इंग्लिश में बोला जाता है prurient. If you describe something as prurient, you mean that they show too much interest in sexual matters, that is called prurient. Next word है intemperate. Intemperate यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। Intemperate का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई बात जो हमारे नियंत्रण से बाहर हो, हमारे कंट्रोल से बाहर हो, असंयमित होना, अनियंत्रित होना, बेलगाम होना, उसे बोला जाता है intemperate. If you describe someone's words as intemperate, you are critical of them because they are too forceful and uncontrolled. That is called intemperate. Next word है defamation. Defamation यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। Defamation का मतलब होता है किसी की निंदा करना, अपमान करना या किसी की मानहानि होना, उसे बोला जाता है defamation. Defamation is the damaging of someone's good reputation by saying something bad and untrue about them. That is called defamation. Next word है fractious. Fractious यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। Fractious का मतलब होता है बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा होना, झगड़ालू प्रवृत्ति का होना, बेहद उद्दंड होना, उसे बोला जाता है fractious. If you describe someone as fractious, you disapprove of them because they become upset or angry very quickly about small import unimportant things. That is called fractious. Next word है इरोजन। इरोजन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इरोजन का मतलब होता है, एक तो सिंपल सा मतलब होता है जब बेहद बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो मिट्टी का ऊपरी की जो मिट्टी की ऊपरी परत होती है उसका बह जाना, उसको बोला जाता है इरोजन। पर EDITORIAL में जो इसका यूज हुआ था वो हुआ था अपने जो हमारे पास कुछ एक पावर्स हैं, अधिकार हैं, उसका चले जाना, उसका चले जाना या फिर उसका धीरे धीरे से क्षीण हो जाना, उसको बोला गया था erosion. The erosion of a person's authority, rights or confidence is the gradual destruction or removal of them. That is called erosion. Next word है एचलॉन। एचलॉन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एचलॉन का मतलब होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या फिर जो EDITORIAL में इसका यूज हुआ था वो हुआ था कोई पॉलिटिकल पार्टी में जितने भी सदस्य हैं तो प्रत्येक सदस्य का कोई पद होना या उसकी कोई उपाधि होना उस ऑर्गेनाइजेशन में या उस पॉलिटिकल पार्टी में प्रत्येक सदस्य की कोई उपाधि होना कि कौन सी उपाधि किस सदस्य की है, पद होना किसी का, उसको बोला जाता है echelon. An echelon is an organisation or society is a level or rank in it. That is called echelon. Next word है सैक्ट। और सैक्ट जो वर्ड था ये कल की vocabulary का अंतिम शब्द था। सैक्ट का मतलब होता है किसी को नौकरी से निकाल देना, उसको बर्खास्त कर देना, छुट्टी कर देना मतलब किसी की, तो उसको बोला, उसको बोला जाता है sacked. If your employers sack you, they tell you that you can no longer work for them because you have done something that they did not like or because your work was not good enough. That is called sacked. तो ये कल की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। तो यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपने वीडियो से कुछ सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो कल की इतना ही था कल का the Hindu editorial vocabulary में। Thank you, thanks for watching.